हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope सभी अच्छे होंगे। आपका मोस्ट welcome है आपके अपने यूट्यूब चैनल के अंदर। तो आज हम बात करते हैं बड़ी दुखद समाचार के साथ। नहीं रहे भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee, जो कि भारतीय राजनीति के सिरमौर थे, वो आज हमें छोड़कर चले गए हैं। उनका राजनीतिक कुशल, उनका राजनीतिक व्यक्तित्व देश के लिए हमेशा प्रेरणा देने वाला रहेगा। उन्होंने जब भी राजनीति की, एक ईमानदारी की राजनीति की, देश को आगे ले जाने की राजनीति की, इतने महान व्यक्तित्व के धनी थे हमारे Pranab Mukherjee. एक बार हम उनका करियर देख लेते हैं। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ पैंतीस को ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ पैंतीस को इनका जन्म बंगाल में वीरभूम जिले में हुआ था। पश्चिम बंगाल के अंदर वीरभूम वीरभूम जिले के अंदर इनका जन्म हुआ था। पिता की बात करें, कामदा कीकर कामदा कीकर मुखर्जी इनके पिता का नाम। माता rajlaxmi Mukherjee, माता rajlaxmi Mukherjee. तेरह जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को सुब्रा मुखर्जी के साथ इनका विवाह हुआ था। ब्राह्मण परिवार से ये संबंध रखते थे, ब्राह्मण परिवार से ये संबंध रखते थे। और आज चौरासी वर्ष की उम्र में, आज चौरासी वर्ष की उम्र में R and R hospital, R and R hospital Delhi के अंदर इकतीस आठ दो हज़ार बीस यानी आज के दिन Pranab Mukherjee हमें छोड़कर चले गए। बड़ा ही दुखद समाचार है। लगभग चौरासी वर्ष की एज तक वो रहे। उनके पिता कांग्रेस पार्टी में सक्रिय रूप से इसके मेंबर थे। उनके पिता कांग्रेस पार्टी में सक्रिय रूप से मेंबर थे, उसका सक्रिय कार्यकर्ता थे कांग्रेस पार्टी के। पश्चिम बंगाल विधान परिषद में इनके पिता उन्नीस सौ बावन से चौंसठ तक सदस्य रहे। वह वीरभूम जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भी रहे Pranab Mukherjee के पिता। यानी कि इनकी पारिवारिक स्थिति देखें तो इनका परिवार शुरू से ही कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ था। Pranab Mukherjee की हम एक बार प्रारंभिक एज को देखें तो उनकी शिक्षा देखें, इन्होंने इतिहास व राजनीति, हिस्ट्री व पॉलिटिकल साइंस जैसे सब्जेक्ट में पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री ली और इसके साथ साथ इन्होंने लॉ, कानून की डिग्री भी उसके साथ साथ ली थी। और इनके करियर की शुरुआत की तो इन्होंने कॉलेज प्राध्यापक व वकील के रूप में अपने करियर की शुरुआत की। एक वकील व कॉलेज प्राध्यापक के रूप में इन्होंने अपने काम किया इनके प्रारंभिक लाइफ में। इन्हें मानद डी लिट की उपाधि, इन्हें मानद डी लिट की उपाधि से भी उपाधि से भी सम्मानित किया जा चुका है। एक अखबार के संपादक उसके रूप में भी ये काम कर चुके हैं। बाद में अगर हम राजनीतिक करियर करियर के रूप में देखें तो मैंने अभी बताया था इनका पूरा परिवार ही कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ था। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में राज्यसभा सदस्य के रूप में इन्होंने राजनीतिक करियर की शुरुआत की कांग्रेस पार्टी की तरफ से राज्यसभा सदस्य के रूप में। बाद में उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ तिरानवे व उन्नीस सौ निन्यानवे फिर ये राज्यसभा के लिए चुने गए। लगातार पिचहत्तर, इक्यासी, तिरानवे, निन्यानवे में फिर से राज्यसभा के लिए अगेन दोबारा ये चुने गए। उन्नीस सौ तिहत्तर में वो टाइम था जब औद्योगिक विकास विभाग में केंद्रीय उपमंत्री बनाए गए। केंद्रीय उपमंत्री इनको उन्नीस सौ तिहत्तर में बनाया गया था। बाद की हम बात करें उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरासी तक कई कैबिनेट पदों के लिए ये चुने गए। काफ़ी कैबिनेट पदों के रूप में इन्होंने काम किया।
उन्नीस सौ चौरासी में भारत के वित्त मंत्री बने। उन्नीस सौ चौरासी में भारत के वित्त मंत्री बने। डॉक्टर उस समय जब ये वित्त मंत्री बने थे doctor Manmohan Singh R B I के governor, Reserve Bank of India के उस समय गवर्नर हुआ करते थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। बीच में जब राजीव बीच में जब इंदिरा गांधी जी की डेथ हो जाती है, उसके बाद राजीव गांधी सत्ता को संभालते हैं। उस दौरान इनके खिलाफ षड्यंत्र किया गया और उस षड्यंत्र के कारण इन्हें कांग्रेस पार्टी से एक प्रकार से निकाल दिया गया। जब ये कांग्रेस पार्टी से छोड़कर चले गए, उसी दौरान इन्होंने राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस पार्टी उस समय गठित की, क्योंकि कांग्रेस को तो इन्होंने छोड़ दिया था। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी के अंदर राजीव गांधी से इनका समझौता हो गया और इनकी पार्टी राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस पार्टी का कांग्रेस पार्टी के अंदर विलय कर दिया गया। बाद में पीवी नरसिम्हा राव पीवी नरसिम्हा राव राजीव गांधी की हत्या के बाद या उनकी डेथ के बाद जब सत्ता संभालते हैं तो उन्हें योजना आयोग का उपाध्यक्ष बनाया जाता है। पीवी नरसिम्हा राव सरकार में उन्हें सर्वप्रथम योजना आयोग का उपाध्यक्ष बनाया जाता है। बाद में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री भी इनको बना दिया जाते हैं। पीवी नरसिम्हा राव की सरकार आने के बाद में एक प्रकार से इनका राजनीतिक करियर जो डाउन चल रहा था एकदम अप हो जाता है। योजना आयोग का उपाध्यक्ष, बाद में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री भी इनको बनाया जाता है। उन्नीस सौ पिचानवे छियानवे पिचानवे से छियानवे के दौरान, इस दौरान इन्होंने विदेश मंत्री के रूप में भी कार्यभार संभाला। उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर इन्हें उत्कृष्ट सांसद उत्कृष्ट सांसद के रूप में भी इन्हें सम्मानित किया गया उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर। दो हज़ार चार का दौर तो आपको याद ही है, जब दो हज़ार चार के अंदर कांग्रेस पार्टी ने सत्ता संभाली थी, वो दो हज़ार चार का समय था। डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने थे। डॉक्टर मनमोहन सिंह मूल रूप से राज्यसभा से संबंध रखते थे, इस कारण सदन का नेता, लोकसभा में सदन का नेता Pranab Mukherjee को बनाया गया था। और डॉक्टर मनमोहन सिंह को ये नेता बनाया गया था। उसी के दौरान इन्हें प्रारंभ में रक्षा मंत्री और दो हज़ार छह में इन्हें विदेश मंत्री का कार्यभार भी सौंपा गया था। मुखर्जी लोकसभा में सदन के नेता बने थे क्योंकि डॉक्टर मनमोहन सिंह राज्यसभा से संबंध रखते थे और इनको फिर लोकसभा में सदन का नेता इनको बनाया गया था। इसके अलावा Pranab Mukherjee ने रक्षा, वित्त, विदेश, परिवहन, संचार जैसे बहुत से मंत्रालयों के अंदर अपनी सेवा दी है। इन सभी मंत्रालयों के अंदर इन्होंने काम किया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक, एशियाई विकास बैंक, इन सभी के अंदर प्रशासक बोर्ड के सदस्य भी ये रहे थे। यानी कि बहुत अधिक उच्च व्यक्तित्व, ग्रेट पर्सनालिटी के व्यक्ति थे, बहुत अधिक इन्हें knowledge थी राजनीति के अंदर। तो ये भी कहा जाता है कि दो हज़ार चार के अंदर जब डॉक्टर मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाया गया तो सही मायनों में प्रधानमंत्री पद के सही उम्मीदवार डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे, लेकिन बना दिया कैसे हो गया, डॉक्टर सही मायनों में Pranab Mukherjee उम्मीदवार थे, लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह को बना दिया गया। एक्चुअल में एक्चुअल के अंदर जब सभी लोग ये उस समय कह रहे थे कि प्रधानमंत्री Pranab Mukherjee को बनाना चाहिए, उस समय ये बहुत अधिक चर्चा का विषय था।
सोनिया गांधी सोनिया गांधी राजनीति में नहीं आना चाहती थी, लेकिन बगैर इच्छा के वो जब राजनीति के अंदर आती हैं तो सोनिया गांधी के परामर्शदाता यानी सोनिया गांधी को गाइडलाइन देने वाले भी ये डॉक्टर Pranab Mukherjee ही थे। उसके बाद मनमोहन सिंह से भी काफ़ी करीबी रिश्ता रहा कि मनमोहन सिंह भी इन पर पूर्ण विश्वास करते थे और सरकार के अंदर जो भी महत्वपूर्ण विभाग, महत्वपूर्ण जिम्मेदारी इनको दी जाती थी। एक प्रकार से पार्टी के ये संकट मोचन की भूमिका निभाते थे। उसके बाद ये इनका राजनीतिक करियर रहा। भारत के तेरहवें राष्ट्रपति भी बनाए गए। बाद में इन्हें भारत के तेरहवें राष्ट्रपति भी ये बनाए गए। और अभी हाल ही में छब्बीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस छब्बीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया। तो डॉक्टर Pranab Mukherjee की लाइफ स्टोरी के बारे में हमने कुछ मुख्य मुख्य बातें बताई हैं, बाकी तो बहुत लंबा उनका राजनीतिक करियर रहा है और मैं प्रार्थना करता हूं कि ईश्वर से उनकी आत्मा को शांति मिले। वंदे मातरम।